बीजेपी वाशिंग मशीन के साथ साथ दस्ट मिन वाली पार्टी हो गई है कुरा दान हो गया है सब पार्टी का कुरा जाकर के बीजेपी में चला जाना है भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का अलुआ दे करके पडूज देते हैं गलाय थे प्रधाल मत्री जी बोल रहे थे हमारे पिता के बारे में कि अपने पिता का नाम क्यों नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं गिनाता है रेल्वे का निजी गिरंग कर लिया अब बात करते हैं कि लालू जी ने क्या किया प्यार में चक्ता करखाना से लेके कई रेल्वे का तीन चार ठैक्टरी दिया आपके रहते हैं दस सार आपने क्या किया कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पार्टी है, मुसल्मान यादव की पार्टी है, हम कहना चाहते हैं माई के साथ साथ बाप की भी पार्टी है, तो इस लड़ाई में साथ है की नहीं है, दोनों हाथ उटा के बताएए, अगर आप साथ दोगे, तो तेज़ेश्वी मर मिटने को तैयार है आपके लेकिन पलड़ गे, तो जहां भी रहें सुखी रहें, आप लोग तो जानते हैं, हम आप से पूछ रा चाहते हैं, सबसे पहली बार, आपने किस के मुँ से सुना था, दस लाख नोकरी का, पट्णा में, बिहार में पोश्टर लगवारे हैं नितीश कुमार जी, हमारे आदर दिया हैं, हमारे चाचा हैं, हम उनका आदर करते हैं, सम्मान करते हैं, बुजर्ग हो गए हैं, लेकिन पोश्टर लगवारे हैं कि गोश्गार मतलब नितीश कुमार, यह वही नितीश कुमार जी हैं, जब 2020 में हमने वादा किया था, कि 10 लाग सरकारी नौकरी देगे, तो मुख्मंत्री जी ने कहां तक कहां से आएगा पैसा, अपने बाप के पास सिला करके बेतन बाटेगा, और संबाव है, सोचो जो 17 साल में नहीं हुआ, उसी मुख्मंत्री से, उनीके हाटों, 17 महीनों में हमने इसी मैदान में लगबत 5 लाग लोगों को सरकारी नौकरी, हम लोगों ने दिलवाने का काम किया, माघदमंदन के साथियों को भी धनिवाद देते, कि वी प्रिच्चिति में भी, दूल लोगों ने हमारा साथ दिया, लेफ्ट की पाटियां, कॉग्रेस पाटियों ने, लेकिन 17 मेरे में हम लोगों ने किता काम किया जात्या धारित गन्ना कराई आरक्षन की सीमा 75 परचेंट कराया अत्ती पिछलों भाईयों का हम लोगों ने 24 परचेंट बढ़ाया पिछलों भाईयों का बढ़ाया तक दो काम जाथी आप टेकरिक परायों ने आदिवासी आपकलायी ऑन अजुदा काम आजादी के बादिशक्रान आपाटे किसी प्याथिक आता कि सरकार नहीं किया नियुक्त टाम को zmian अन्वारी हो उन सब के मान देव को हम लोगों ने बढ़ाने का काम किया दुगुना किया मम्ता आशा का भी फाइल हम कर चुके हैं लेकिन मुक्मती जी कई माईनों से रोक करके रखे हैं कैबरेट पे फाइल नहीं आने देरें स्वास विबाग से एक लाग तीस हदार का पब बार करके रखे हैं लेकिन कितना भी दबाएंगे तेजेश्वी खड़ा है आपकी लगाई में आपको आपका अधिकार दिला करके रहेगा तो इस लगाई में साथ है कि नहीं है दोनों हाथ उटाके बताएए अगर आप साथ दोगे तो तेजेश्वी मर मिट्टे को तैया है आपके लिए कुछ लोग कहते रहते हैं कि माई की पाटी है मुसल्मान यादव की पाटी है हम कहना चाहते माई के साथ-साथ बाप की भी पाटी है यह माई बाप की फाटी है, बी से बहुजन, ए से अगणा, दूसरे ए से आधियाबादी, महिला, अब बी से पूर, यारी बाप, यारी माई बाप, A to Z की पाटी है यह, और बाई बाप हमारी जन्ता है आप ही हमारी ताकत है आप ही हमारी प्रेड़ना है आप सब लोगों का और शिर्वाद हमेशा आप लोगों का मिलता रहा है उसी ताकत के बदलाद आगे की लड़ाई हम लोग लड़ रहे तो आप लोगों का साथ है ना विश्वास दिनाते हैं अपनों और आर्ट जेडी का मतलब मोदी जी कुछ भी कहते रहे लेकिन आर्ट जेडी का मतलब है आर्ट से राइट्स यानि अधिकार जे से जॉब मतलब नोक्रिया और डी से डिवलिप्मेंट लिए बता विकास यानि अधिकार नोक्रिया विकास राइट्स जॉब डिवलिप्मेंट ये है अर्जेडी का मतलब डी जेपी के लोग जगा जगा तोर फोर्ड करते रहते हैं इस तिन सरकारों को तोर लिया जाता ह अरे कुछ विदायक इधर से उधर कर दे कोई फ़र्क नहीं पढ़ने वाला है लेकिन जन्ता को कहां से खरी देगे जन्ता जवाब देगी जवाब दीजेगा ना कुछ लोग दर के कारण कुछ लोग लालच के कारण घुटने तेखते हैं मोदी जी क्या आगे बाटपा के आगे लेकिन मुझे गर्व है अपने पितापाण कि किसी ने बहे से बनीवी विबदा आई कितना भी डराया गया कितना भी कोशिश किया जुकाने का लेकिन हमारे पितादे जन्ने का काम किया कभी जुके नहीं कभी डरे नहीं और हम रिश्वाद दिराते हैं जब लालू जी नहीं डरे तो उनका बेटा दरेगा लरेंगे आख्री सास्ता ये विचार धाना की लराई है और आप सब लोगों को साथ आना होगा सभी समाजवादी भाईयों को साथ आना होगा कभी राहो जी को एडी का समन अभी देके उत्तर प्रदेश में घर्बंदन हुआ हमारे बने भाई को तुरण सीबी आई के लोग आगे अकिले जी को समन भेज दिया हमारे तो पुरे परिवार को समन भेज आई लेकिन हम लोग दरने वाले लोग नहीं हैं यह बीजेपी के आईटी सेल वाले लोग से हम लोग दरेंगे हम लोग दरेंगे नहीं ना जुकेंगे जंता की लगाई में जंता के साथ खड़े रहेंगे आप सब लोग वाशिंग मशीन तो सुनते थे वाशिंग मशीन, कितना बाद से बड़ा भी भ्रस्टचारी जो होगा, वो बीजेपी में जाता है तो उसका धुराई हो जाता है, साफ हो जाता है, लेकिन बीजेपी वाशिंग मशीन के साथ साथ दस्टमिन वाली पार्टी हो कूरा दान हो गया है सब पार्टी का कूरा जाकर के बीजेपी में चला जा रहा है उसलिए ये वाशिंग मशीन के साथ साथ दस्पिर वाली पार्टी है यह आप जानतें बीजेपी के लोगों ने दो-दो उत्मुकमलत्री बनाया है एक और फाउल माउथ है अना आप चला बोलता है और दूसरा जो है लाउड माउथ है बर बोला है लेकिन आप सब लोगों को बोलेगे कि यह जो उत्मुकमलत्री जिनको बनाया है जो बर बोले है चौदा साल से चुनाओ नहीं लड़े है चुनाओ नहीं लड़े है और लड़े रहे और जीते है तो आरजेडी से लड़े है और जीते है आखरी बार भी अरे हमोरे चाचा तो पंटी मुआते ही है लेकिन समराज शौदी भी कम नहीं है पात पंटी बदल चुके है और आज तक चुनाओ नहीं लड़े तो ज्यादा हम लोग क्या कहें लेकिन मोदी जी आये थे कलिया क्या बोल करके गए वहीं जुमला वहीं बक्वास की बाते जूट प्रचार हम तो शुरू से कहते हैं मोदी जूट बोलने के फैक्टरी है मैंडूफैक्शनर है मोदी जी होल्सुलर के साथ डिस्ट्रिब्यूटर भी है जूट बोलने के आप लोग आज याँ बिहार के जिले जिले से हर लोग आएं बाजपा के साथे जों से पूच रा कि उनके जिला में बाजपा के लोगों ने क्या किया बताओ मोदी जी ने कोई करखा न दिया कोई नौक्रिया दी पलाइन रोता गरी भी बिटता ही क्या महगाई कम की कहां से फिर बियार को विशेश राज का दर्जा देना था वो भी नहीं दे पाएं जरा सवाल किजेगा कि आप कहते थे दो दो करोर रोजगार देगे पदा पदा लाग रुपया खाता में देगे क्या हुआ इसलिए आने वारे समय में आख लंग करके आप लोग निर्ना लीजेगा और वोट देने का काम कीजेगा तो आप सब लोगों को ये कहना है कि भासपा के लोग गोबर को भी गाजर का हलुआ दे करके परोज़ देते है इतना जूट बोलते हैं ये लोग बता गोबर को गाजर का हलुआ बना करके दे देते हैं परोज़ देते हैं जूटा लोग है ये लोग इसलिए करनाय थे प्रधाल मतिजी बोल रहे थे हमारे पिता के बारे में हमको इंडिरेक्ट बोले कि अपने पिता का नाम क्यों नहीं लेता है अपने पिता का काम क्यों नहीं गिनाता है मोदी जी खोड़ा कान खोल के सुनिये आज इसी ब्यार की धर्टी से हम बोल रहे है कल आपने बोला आज उसका जवाब देने हम आए हैं चेश्मा साफ कर लिजिए खोल के ये नजारा देखो जन सलाब है मोदी जी जड़ा बताई ये 90,000 करोर का मुनाफ़ा यूप ये वन में हुआ था लालू जी ने एपियासिक काम किया आज तक रेलवे को मुनाफ़ा नहीं हुआ था में आज तो थोड़ा हम बता दें आपने दस साल में कितना मुनाफ़ा दिया जंता को दिया रेलवे को दिया या पुल्जी पती को दिया चिसको दिया лишь का तो या बात करते हैं कि लालू जी ने क्या किया जितने teu बाई था शबक आर मोकरी देने का या कि पर्मानेंट की लिकिए यह तो खुल्लार श्राव को आप खोलर रेल्वे में ताकि कुमार भाई सबको रोशगार मिले यह काम किया लालु जी ने आपने क्या किया बियार में चक्ता करखारा से लेके कई रेल्वे का तीन चार ठैक्टरी दिया आपके रहते हुए दस सार आपने क्या किया अरे लालू जी मुक्मदी थे जो देश में कभी नहीं हुआ मालसिक गुलामी से मुक्ती लालू जी ने दिलाया दिहान में सबाजिक नहीं करके दिखाया गरीबों को आवास दिया आज कोई भी गरीब नब्बे के बाद अपना धिकार के लिए लड़ना जानता है अज़ी पिछला लड़ना जानता है दलित लड़ना जानता है अधिवासी लड़ना जानता है अच्छा के एक भाई लड़ना जानते है अब कोई चपल उत्रुआ देगा अब कोई कुवा का पानी नहीं पीने देगा अरे अब कुवा का पानी नहीं दस दस गो कुवा बना लेगा अजरुआत परे तो उन्हीं लोगों का पानी पिना देगा क्या बात करते हैं ये लोग उसलिए बातपा के लोग के वर बक्वास बोलते हैं जूट बोलते हैं बोलते हैं परिवारवादी लोग है परिवारवादी लोग है अरे पीछे समराज चोदरी बेठे वे हैं रामभिलाज पास्वान जी के भाई बेठे वे हैं पानसी कही नेता बीजेपी में परिवारवा नजर नहीं आता है माननी नितीश कबार जी यूटन जो लिए है समझे कि आप हमको लगता है कि राज सरकार को इंशोरेंस अभीमा करा लेना चाहिए अब मोधी जी कल कह रहे थे मोधी की बड़ी मजबूत गारंटी है मोधी की गारंटी मोधी की गारंटी अरे मोधी जी जड़ा हमारे चाचा का गारंटी लेकर दिखाओ क्या हमारे चाचा का गारंटी ले सकता है कोई अन्य बताओ कोई ले सकता है कि यहाँ जब चाचा बोल रहते कि अब हम नहीं जाएंगे कहीं अब हम यहीं रहेंगे और जीवर तो मौदीजी हसने लग गये क्यों हसने थे भाई मौदीजी क्यों हसने थे और हमारे चाचा को बार बार यह क्यों बोलना पड़ता है कि हम जो है अब कहीं नहीं जाएंगे मर जाएंगे, मिठ जाएंगे, मिठी बे मिल जाएंगे, लेकिन अब हम कही नहीं जाएंगे एक वा गाना सुने है आप लोग, जितिक रोशिन का फिल्म का गाना है इधर चला बे उधर चला जाने कहा बे किधर चला अरे अरे फिसल गया अरे चाचा जी चलिया आप बुज़ोर गया आपको यहीं से हाजोर तक पनाम लेकिन एक बात ते हैं जद्यू दोजार चौबिस में खत्मा हो जाएगी यह मेरा कहना है बताओ सची बात है कि नहीं जद्यू का कोई भविश रहे क्या कोई भविश रही है आप इधर चलिये उधर चलिये अब आपका कुछ बचबे नहीं करेगा तो आप फिसल जाओगे कही के नहीं रहोगे तो इसलिए आप सब लोगों को यह कहना है एक तरफ इन लोगों का घटबंधन जो है एक तरफ फिरका प्रस्थ है और उसके साथ मौका प्रस्थ है लोग है एक तरफ फिरका प्रस्थ एक तरफ जो है मौका प्रस्थ लोग है इसलिए आप सब लोगों को जादा कुछ हम नहीं कहींगे लेकिन आप तेजश्वी से प्यार करते हैं हाथ उठा के बोला तेजश्वी से प्यार करते हो मेरी एक बात मानोगे हाथ उठा के मेरा एक काम किजेगा कि आप सब लोग गरीबों को जोडने का काम किजे दलित भाईयों को सम्मान दीजे उनके दुख, सुक में पाति पिछडों का, दिवासी भाईयों का अब चक्यक भाईयों का भागिदार बनोगे बताओ हाथ उठा के बताओ बनोगे ना तो हम जादा कुछ नहीं कहेंगे अब आप लोगों कोई काम करना पड़ेगा काम किजेगा ना हम भी साथ रहेंगे साथ साथ मिलके काम करेंगे तो जादा कुछ ना कहते हुए सभी हमारे वरिश देता सब लोग यहाँ है राहुल जी है, अकले जी है खरके साहब है जी राजा साहब, यह चुरी जी दिपाविकर जी, लालू जी आप लोगों के सबच बात रखेए तो हम नी शन्द शब्दों के साथ आप सब लोगों का स्वागत करते हैं आप सब लोगों को धेरो धन्यवाद देते हुए अपनी बात को विणाम देते है, मेरे साथ दला लगा करके हम अपनी बात को सबाब करेगे हम बोले यह भाटपा भगाओ दोनों हाट उठाके बोलिएगा भाटपा भगाओ भाटपा भगाओ भाटपा भगाओ बहुद बहुद धल्दवाद बियार की ज्लता जिन्दा बाद ब्यार की जन्ता जिन्दा बाद जिन्दा बाद बहुत धन्यवाद सभी पार्टी के कारेकर्टाओं को महागट बंदन के साथियों को इतने कम समय में आप सब लोगों ने आयो जन्द किया सभी कारेकर्टाओं को पदादिकारियों को विधायकों को एंपियों को सब को हम धन्यवाद देते हैं इस्रैली के सफलता के लिए जय हिन जय बिहार